स्वागत है दोस्तों फिर से एक बार एक नए जोश और उत्साह के साथ हमारे इस चैनल पे जिसका नाम है TRISHANT ACADEMY, और मैं मिश्रा सर हाजिर हुआ हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके। दोस्तों आज का टॉपिक बहुत ही रियली में बहुत इंटरेस्टेड है क्योंकि अक्सर व्यूवर्स को इसमें कन्फ्यूज़न होती है कि पेमेंट बैंक क्या होते हैं या स्मॉल बैंक क्या होते हैं। दोस्तों आज मैं आपकी सारी कन्फ्यूज़न दूर करूँगा, तो बने रहिए मेरे साथ। हाँ, जिन लोगों ने आज तक ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, और अगर वीडियो आपको एंड में अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों अक्सर आप कंफ्यूज होते हैं कि स्मॉल फाइनेंस बैंक या पेमेंट बैंक में क्या डिफरेंस है, उनके बीच में जो इनिशियल अमाउंट होता है या जो फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं वो, तो आरबीआई के थ्रू क्या रूल और नियम हैं दोनों के बीच में, वो बैंक में पूछे जाते हैं और, और दूसरे भी जो एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें भी पूछे जाते हैं इनके वन लाइनर क्वेश्चन के फॉर्म में। दोस्तों तो मैं बता दूं कि मैं पहले इस वीडियो का जो फर्स्ट पार्ट है उसमें बताऊंगा पेमेंट बैंक के बारे में कि what is payment bank. Next जो पार्ट आएगा मैं उसमें डिस्कस करूंगा स्मॉल फाइनेंस बैंक के बारे में। दोस्तों payment banks are the new age bank with a limited facilities. जी हाँ, आरबीआई ने इसे एक स्मॉल बैंक के टाइप, मतलब स्मॉल तो नहीं कहूँगा मैं, एक एक नया फैसिलिटी दी है पब्लिक को पेमेंट बैंक के through. These bank mostly operated, इसको ऑपरेट करते हैं स्मॉल वेंडर्स या शॉपकीपर्स, लेकिन इस इसकी कोई फिजिकल ब्रांच नहीं है, मतलब मेन ब्रांच तो होगी लेकिन और कोई सब्सिडरी ब्रांच नहीं है, या कोई क्या कह सकते हैं इसकी कोई ब्रांचेज नहीं है ऑल इंडिया। इसको आप वर्चुअली ऑपरेट कर सकते हैं मोबाइल के थ्रू, या शॉपकीपर जो स्मॉल वेंडर्स होते हैं वो इसको यूज़ करते हैं। ठीक है, अगर दोस्तों मैं बात करूं according to the RBI rules, तो ये सारे बैंक ओपन करते हैं सेविंग या करंट अकाउंट को, लेकिन ये एफडी मतलब फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट नहीं ओपन करते हैं, ना ही कोई लोन दे पाएंगे। इस बैंक वाली बैंक जो है ग्राहकों को कोई लोन नहीं दे पाएगी, या ये however with the partnership of existing regular bank these can give all other facility, मतलब दूसरे बैंक के सहयोग से पार्टनरशिप करके ये और अदर फैसिलिटी भी दे सकते हैं। दोस्तों अगर मैं बात करूं ट्वेंटी थर्ड सितंबर 2013 को, तो एक कमेटी सेटअप की गई थी फाइनेंशियल सर्विसेज के द्वारा, जो कि स्मॉल बिजनेसेस या लो इनकम हाउस होल्ड के लिए थी। उसको हेड किया था नचिकेत मोरे ने और उसको बनाया गया था आरबीआई के द्वारा। उन लोगों ने डिस्कस किया था आपस में कि हम कुछ स्मॉल फार्मर्स या स्मॉल हाउस होल्ड वर्कर्स के लिए कुछ करें। तब आरबीआई ने रियलाइज़ किया और एक ड्राफ्ट बनाया under which they are inviting entities to become a payment bank. जी हाँ, कुछ छोटे छोटे ऑर्गेनाइजेशंस को उन्होंने इकट्ठा किया, पेमेंट बैंक को इन, मतलब पेमेंट बैंक खोलने के लिए उनको इनवाइट किया। तो उन्होंने 41 इंटरेस्टेड एंटिटीज़ को लाया गया और उन्होंने छः, उस टाइम छः एंटिटीज़ को अप्रूव्ड किया था, जो कि ये हैं एयरटेल payment bank है, इंडियन पोस्ट payment bank है, फिनो payment bank है, आदित्य बिरला payment bank है और पेटीएम payment bank है। देन फिर आया जियो payment bank, इंडिया का नया बैंक, इसका टैगलाइन है, ठीक है। दोस्तों ये छः हैं, वैसे तो अभी इलेवन हैं प्रेजेंट में, लेकिन इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है दोस्तों? इन लोगों का ऑब्जेक्टिव मतलब payment bank का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, तो मैं बता दूं कि इनका मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि to increase financial inclusion by offering small saving account and payment remittance system. ठीक है दोस्तों, देखिए सर्विसेज, रिमिटेंस सर्विसेज और सेविंग अकाउंट ये प्रोवाइड करते हैं। The payment banking would be paperless as there would no cheque और डीडी, कोई डिमांड ड्राफ्ट नहीं होता, कोई चेक नहीं होता, तो ये पेपरलेस है, मतलब डिजिटली हैं ये सब। और ये provide good interest rate on your saving. अगर आप इनमें सेविंग अकाउंट खोलते हैं तो अच्छा सेविंग मतलब इंटरेस्ट रेट जो होता है वो अच्छा देते हैं। तो इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि एक वर्चुअली एक डिजिटल प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। इनका कुछ रूल्स और पॉलिसीज़ भी होंगी और आपको पता होना चाहिए कि मनी मार्केट जो है उसको रूल और रेगुलेशन कौन रेगुलेट करता है, RBI, Reserve Bank of India. तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के ही थ्रू इनके रूल्स और रेगुलेशन भी बन के आते हैं, जिन जिन चीज़ को सारे पे, जो payment bank है उनको फॉलो करना ज़रूरी है। दोस्तों इनका पहला रूल क्या है कि कोई भी payment bank अगर खुल रहा है तो उसको पहले हंड्रेड करोड़ रुपीस का कैपिटल उसको दिखाना होगा कि मेरे पास हंड्रेड रुपीज़ की कैपिटल है, ठीक है। और पहले पाँच साल फोर्टी परसेंट मिनिमम प्रमोट स्टेक देना होगा। दूसरा क्या है कि फुली नेटवर्क्ड होना चाहिए from the beginning, bank can accept utility bills को भी एक्सेप्ट करना चाहिए इसको, ठीक है। ये दो नियम हो गए। तीसरा क्या है कि अगर कोई भी कस्टमर इसमें डिपॉजिट कर रहा है तो वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम एक लाख रुपए ही डिपॉजिट कर सकता है, ये क्योंकि इस payment bank के छोटे बैंक होते हैं, छोटे से भी छोटे होते हैं, ठीक है। और 25% ब्रांचेस इसकी अनबैंक्ड रूरल एरिया में होनी चाहिए, ये इसका चौथा नियम था। दोस्तों bank must maintain CRR minimum 75% of the demand deposit in the government bond of up to one year और maximum 25% in current and fixed deposit with other scheduled commercial bank, ठीक है। Bank will be licensed as payment bank under the section 22 of the Banking Regulation Act 1949। उसमें ये एक लाइसेंस इनको मिलेगा इस एक्ट के थ्रू, ठीक है। फिर कंपनीज एक्ट twenty hundred thirteen, two thousand thirteen के अकॉर्डिंग भी इनको मिलेगा। कुछ Features हैं देखिए payment bank के।
payment bank आपने अभी तक कुछ पढ़ा है कि क्या-क्या रूल्स और रेगुलेशंस थे। अब मैं आपको बताऊंगा कि payment bank में Facilities क्या मिलती हैं या वो अदर बैंक के कंपैरिजन में, या तो वो स्मॉल बैंक हो या वो नेशनलाइज जैसे पी एस यूज़ बैंक होते हैं वैसे बैंक हो या प्राइवेट बैंक हो, तो उसमें डिफरेंस क्या है, तो उसके बारे में कुछ Features मैं बताऊंगा आपको। देखिए दोस्तों कि पहला क्या है, banking through neighbourhood vendors. Vendors मतलब कोई भी हो, जैसे दुकानदार होते हैं, आप राशन की दुकान पे जाते हो या सब्जी वाले के यहाँ जाते हो या क्लोथ वाले के यहाँ जाते हो, मॉल में जाते हो, तो ये छोटे मोटे वेंडर्स हो गए जो आपके आस पड़ोस में हैं। ये बैंक लोन नहीं प्रोवाइड करते, इसमें डेबिट कार्ड फैसिलिटी अवेलेबल है, नो फिजिकल ब्रांच नहीं मिलेगी आपको, सेविंग और करंट अकाउंट आप इसमें ओपन कर सकते हो लेकिन कोई फिक्स डिपॉजिट नहीं कर सकते। तो ये payment bank की कुछ आपको मैंने समराइज्ड फॉर्म में कुछ Features एक्सप्लेन कर दी हैं। ठीक है दोस्तों, अगर मैं बता दूं आपको कि इसमें सर्विस क्या-क्या प्रोवाइड करते हैं, तो एक्सेप्ट डिपॉजिट, डिपॉजिट क्या एक्सेप्ट करते हैं, री मेंटेनेंस सर्विसेज होती है इसमें, मोबाइल से आप पेमेंट कर सकते हैं, ऑनलाइन पेमेंट जो करते हैं मोबाइल से ट्रांसफ़र भी हो सकता है, ठीक है, फंड ट्रांसफ़र जिसको कहते हैं, डेबिट कार्ड और एसोसिएट सर्विसेज मिलती हैं इसमें, नेट बैंकिंग के सर्विसेज मिलती हैं, मतलब आपका जो नेशनलाइज बैंक या प्राइवेट बैंक के अकाउंट है उसको इस पेमेंट गेटवे से आप अटैच भी कर सकते हैं, और थर्ड पार्टी फाइनेंशियल प्रोडक्ट जैसे इंश्योरेंस या म्यूचुअल फंड भी आप कर सकते हैं इससे। दोस्तों ये सब चीज़ें तो हमने पढ़ ली, लेकिन जो मेरा कंफ्यूजिंग वाला जो मैंने बताया था कि अ-, अधिकतर एस्पिरेंट्स को कंफ्यूज होते हैं स्मॉल बैंक और payment bank में, दोस्तों चलिए मैं उस कन्फ्यूज़न को दूर करता हूँ। दोस्तों इसमें मेजर डिफरेंसेस यही है कि इसका जो इनिशियल कैपिटल होता है वो हंड्रेड करोड़ होना चाहिए, लेकिन इसका क्या, इसका भी हंड्रेड करोड़ होना चाहिए। सर्विस प्रोवाइड क्या होता है कि अकाउंट, करंट अकाउंट या सेविंग अकाउंट को ओपन कर सकता है। इसमें क्या है, ऑल अकाउंट को, सेविंग, करंट, फिक्स्ड और रिकरिंग अकाउंट, सारे अकाउंट्स ओपन कर सकते हैं। इसमें क्या है, accept deposit, issues draft card but not credit card और लोन। इसमें क्या है, लैंड मनी टू स्मॉल और मीडियम बिजनेसेस, मीडियम या स्मॉल बिजनेस को ये अमाउंट दे सकते हैं। इसमें बता रखा है कि अभी तक payment bank इलेवन है, तो इसमें भी स्मॉल बैंक भी टेन ही है केवल। तो ये थोड़े से डिफरेंसेस थे। अगर मैं और डिफरेंस की बात करूं तो दोस्तों मैं बता दूं कि एलिजिबिलिटी क्या है, card issuers, in finance companies, business correspondent, telecom companies और रिटेलर्स। इसमें क्या है, ten year of experience in financial services होनी चाहिए। इसमें क्या है, seventy five percent demand draft should be invest in a government security. इसमें क्या है, seventy five percent loan should be given to the priority sector which include agriculture and small businesses. इसमें क्या है, सी एस एस आर और एस एल आर इसको मीट करना चाहिए बाय आर बी आई रूल के द्वारा। और इसमें क्या है, meet S S R by R B I, वो भी मिनिमम बैलेंस इसमें कितना होना चाहिए, एक लाख, एक लाख मिनिमम बैलेंस होना चाहिए। तो ये कुछ और डिफरेंसेस थे।
ठीक है दोस्तों, अब मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यहाँ पे मुझे दीजिए इजाज़त और मैं TRISHANT ACADEMY की तरफ से आपका मिश्रा सर बहुत ही धन्यवाद करता हूँ सारे व्यूअर्स का क्यों आप मेरे साथ यहाँ तक बने रहे। और हाँ, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाल कलर के इस बटन को जो कि सब्सक्रिप्शन का है तो उसे प्लीज़ आप प्रेस कीजिए ताकि सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाए और आपको हर रोज़ अपडेटेड वीडियोस मिलती रहे और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी, ताकि आपको वो रिमाइंड भी कराता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.